आगामी वर्ष 2021 में आयोजित होने जा रहे महाकुंभ मेले को लेकर हरिद्वार के जूना अखाड़ा में अखाड़ा परिषद की बैठक हुई। बैठक में अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष नरेंद्र गिरी जी महाराज समेत कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक, कुंभ मेला अधिकारी दीपक रावत, आईजी संजय गुंज्याल समेत सभी तेरह अखाड़ों के साधु संत शामिल हुए। सुबह से लेकर शाम तक चली इस बैठक में साधु संतों ने निर्णय लिया है कि हमेशा की तरह इस बार भी कुंभ मेले का आयोजन दिव्य और भव्य रूप से किया जाएगा। यदि कोरोना ज्यादा बढ़ता है तो फिर एक बार फिर इस बैठक का आयोजन किया जाएगा, जब इस वक्त की स्थिति को देखते हुए कुंभ के स्वरूप पर फिर निर्णय लिया जाएगा।
तो सबकी हमारे अखाड़ा परिषद ने कहा हम टेंट भी लगाएँगे, क्योंकि बिना टेंट के मेला नहीं अधिक जो सरकार कह रही थी कि टेंट न लगाया जाए, उस पर अब सहमति पर टेंट लगेगा। सड़क, बिजली, पानी सब सरकार की तरफ से व्यवस्थित किया जाएगा और कल से काम सब लग जाएगा। और बैरागी कैंप जहां था वहीं रहेगा, वहीं पे बैरागी कैंप की टेंट लगेंगे। सभी अखाड़ों के महामंडलेश्वर भी आएंगे। मेला भव्य होगा, दिव्य होगा, व्यवस्था बनाई जाएगी। कोरोना यदि फरवरी या मार्च में ज्यादा बढ़ता है तो उस समय बैठ के निर्णय लिया जाएगा, लेकिन फिलहाल ये निर्णय हुआ है कि सारी व्यवस्थाएं पूर्ववत मेले जैसी की जाएंगी। नीलधारा मेला बसेगा, बैरागी कैंप में मेला बसेगा और सभी तेरह अखाड़े के महामंडलेश्वर आएंगे, विधिवत स्नान करेंगे।
इसमें तो अखाड़े की बैठक है, हम सब लोग बैठे, विभिन्न विषयों पर चर्चा हुई। ये चर्चा लगातार पिछले कई महीनों से जारी है। कल मुख्यमंत्री जी के साथ भी बैठक होगी, सारे अधिकारी रहेंगे, वहाँ भी बैठक होगी। मेले की दृष्टि से इस प्रकार की बैठकें लगातार होती रहती है और लगातार होंगी। चर्चा आप कहीं भी करो तो आप चर्चा कर सकते हैं।
कोरोना को देखते हुए कोरोना कोरोना को देखते हुए कहा जा रहा
नहीं अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महोदय ने भी कहा है
नहीं नहीं, हमने कैंपों को किसी को प्रतिबंध नहीं होगा। कोई भी अखाड़े कैंप लगाएगा, सरकार कोई प्रतिबंधित कैंप नहीं करेगी।
लैंड अलॉटमेंट प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा?
वो उस पर चर्चा करेंगे अभी फरवरी में, क्या होता है कैसे होता है, लेकिन कैंपिंग की किसी भी तरह प्रतिबंधित नहीं होगा।
निर्माण कार्यों को लेकर कोई
निर्माण कार्य बिल्कुल एकदम स्पीड से चल रहे हैं, समय से पहले पूरे हो जाए।
तो आपको बता दें कि आगामी 2021 में महाकुंभ का आयोजन होने जा रहा है। इसको लेकर तैयारियां काफी लंबे वक्त से की जा रही हैं और सभी लोग महाकुंभ को लेकर इंतजार भी काफी लंबे समय से कर रहे हैं। इसी बीच कयास ये लगाए जा रहे थे कि कोरोना महामारी को देखते हुए कुछ प्रतिबंध महाकुंभ के दौरान भी लगाए जाएंगे, लेकिन इसी बीच बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष, साथ ही कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक, मेला अधिकारी और आईजी भी शामिल हुए। सभी लोगों ने इस बैठक में निर्णय लिया है कि कुंभ को भव्य और दिव्य तरीके से आयोजित किया जाएगा। इसको लेकर तैयारियां भी जरूर जल्द ही शुरू कर दी जाएंगी। इसी के साथ ये भी बता दें कि अगर आने वाले कुछ महीनों में कोरोना का खतरा बढ़ता हुआ नजर आता है तो उसको देखते हुए फिर से एक और बैठक बुलाई जाएगी, जिसके बाद उस वक्त की स्थिति को देखते हुए निर्णय मेले को लेकर किया जाएगा। लेकिन अगर फिलहाल की स्थिति को बात करें तो जिस तरह से कोरोना के नियंत्रण को लेकर लगातार काम किए जा रहे हैं, कोरोना कंट्रोल में रहे इसको लेकर लगातार काम किए जा रहे हैं, तो उसको देखते हुए महाकुंभ को लेकर भी यही निर्णय लिया गया है कि महाकुंभ का स्वरूप इस बार भव्य और दिव्य तरीके का होगा। बहुत ही भव्य आयोजन महाकुंभ के लिए किया जाएगा। तैयारियां लंबे वक्त से भी की जा रही थी और अब तैयारियों पर जोर ज्यादा दिया जाएगा और साथ ही बहुत बड़े पैमाने पर अब मेले की तैयारियां की जाएंगी, क्योंकि भक्त भी काफी ज्यादा उत्साहित हैं। पूरे देश की नजरें जरूर महाकुंभ पर टिकी हुई हैं, क्योंकि भव्य आयोजन महाकुंभ का किया जाता है। 2021 में महाकुंभ का आयोजन होना है और इसे लेकर काफी वक्त से बैठकें भी की जा रही हैं। तो बता दें कि महाकुंभ को लेकर तैयारियां लगातार की जा रही हैं। बहुत लंबे वक्त से कहा जा रहा था कि कोरोना की बेड़ियां शायद महाकुंभ में भी देखने को मिलेंगी, लेकिन जिस तरह से राज्य की अगर हम बात करते हैं तो राज्य में जिस तरह से कोरोना को कंट्रोल किया जा रहा है, उसी के मद्देनजर बैठक का आयोजन किया गया। अखाड़ा परिषद की ये बैठक थी, इसमें अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष नरेंद्र गिरी जी महाराज शामिल हुए। उनके अलावा कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक इस बैठक में शामिल हुए, मेला अधिकारी दीपक रावत भी इसमें शामिल हुए और साथ ही आईजी संजय गुंज्याल के साथ ही तेरह अखाड़ों के साधु संत सभी लोग इस बैठक में शामिल हुए, जिसके बाद सभी की सहमति से यह निर्णय लिया गया है कि भव्य और दिव्य तरीके से कुंभ का आयोजन किया जाएगा और इंतजार बहुत लंबे समय से किया जा रहा है। आस्था लोगों की महाकुंभ से जुड़ी हुई है, इसी को देखते हुए आयोजन भव्य करने का निर्णय लिया गया है। कोरोना की स्थिति को भी आगे देखा जाएगा, उसके बाद आगे भी बदलाव किए जाने की संभावना है, लेकिन फिलहाल की स्थिति को देखते हुए यही निर्णय लिया गया है कि भव्य तरीके से महाकुंभ का आयोजन किया जाएगा। और हरिद्वार से हमारे संवाददाता अमित गिरी गोस्वामी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमित, कोरोना को लेकर कहा जा रहा था कि कोरोना की बेड़ियां शायद महाकुंभ पर भी लग जाएं, लेकिन जिस तरह से राज्य की अगर हम बात करते हैं तो कोरोना की स्थिति कहीं ना कहीं काबू पर है और उसी को देखते हुए महाकुंभ को लेकर यह बात निकलकर सामने आई है कि इस बार महाकुंभ का आयोजन भव्य और दिव्य तरीके से होगा। तो तैयारियां शुरू होनी लाजमी है और कहा जा रहा है कि तैयारियां लंबे समय से भी चल रही हैं, अब कितना जोर तैयारियों पर दिया जाएगा?
देखिए, वैसे तो महाकुंभ का जो आयोजन है वो विश्व स्तर पर एक तरह से केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा आयोजित किया जाता है और इसी के मद्देनजर इसकी तैयारियां तकरीबन डेढ़ वर्ष के जो पूर्व समय है उसी से की जा रही थी।
जी। जी।
और लेकिन इन दिनों जो नौ दस महीने के तकरीबन ये जो कोरोना नामक वैश्विक महामारी ने जो आघात किया है विश्व पटल पर, तो इसके इसके तहत एक अंदाजा लगाया जा रहा था, एक अनुमान था कि शायद कहीं ना कहीं अर्ध कुंभ सॉरी कुंभ जो मेले को आयोजन को लेकर के कहीं ना कहीं बाध्यता इसमें आ सकती है।
जी। जी।
लेकिन फिर भी सरकार, राज्य सरकार और जो शासन तंत्र था उसके द्वारा एक तरह से इसमें प्रयासरत और क्योंकि लंबा समय था तो कहीं ना कहीं एक अनुमान था कि कोरोना की जो वैश्विक महामारी है वो कहीं ना कहीं एक तरह से ढीली पड़ती चली जाएगी और उसका जो है आंकड़े गिरने लगेंगे और इसका असर कम हो, होगा।
जी।
तो इसी को लेकर के हालांकि समय जो छह सात महीनों का एक त्वरित गति के साथ बदला है, तो उसमें शासन, प्रशासन और राज्य सरकार, यहाँ तक कि केंद्र सरकार के भी इसमें कुछ मंत्रीगण शामिल रहे हैं जिनके सुझाव के आधार पर इसको जो है आगे इसकी तैयारी को विधिवत जारी रखा गया और यथावत इसकी तैयारियों को जारी रखते हुए अब इसमें पूर्ण रूप से जो है जो अखाड़ा परिषद जिनका।
जी। जी बिल्कुल अमित, देखने वाली बात होगी कि आगे किस तरीके से इसका आयोजन किया जाता है और क्या तैयारी आगे की जाती है। बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए।